शारुखान इन दिनों IPL के चलते दुबई में हैं और हाली में उनकी टीम कॉलकता नाइट राइडर्स का माच राजस्थान रॉयल्स के साथ हुआ और इस माच के लिए शारुखान अपनी टीम का होसला अभजाई करने के लिए स्टेडियम में मौजूद थे राजसान रॉयल्स को कॉलकता नाइट राइडर्स के आगे 37 रनों की हारकार सामना करना पड़ा वहीं शारुखान और गौरी खान की कुछ पिच्चुस और वीडियोस भी खूब वारल हो रहे हैं इसमें वह अपने बेटे आरियन खान के साथ स्टेडियम में टीम को चेर करते हुए देख रहे हैं लेकिन शारुख की स्माइल उनका ये जोश देकर फैंस जितने खुश हुए उतना ही फैंस शारुख के इस नए लुक को देकर जोश में आ गए लंबे लंबे बाल, हलकी हलकी दाड़ी और मूच शारुख का ये नया लुक देकर फैंस का तो दिल खुश ही हो गया और उपर से ये टोपी शारुख इस पूरे लुक में चार चान लगा रही थी इतना यह नहीं, फैंस तो शारू का यह लुक देकर इतने खुश हुए कि वो तो यह डिमांड करने लगे कि शारू का अपनी नई फिल्म में यही लुक रिखना चाहिए देखें फैंस के कुछ रियाक्शन King Khan in the house and he looks absolutely smashing I think I know this look, isn't this the Dawn look? King Khan showing his stylish hairstyle and we are totally in love with it Dawn 3 पकी है यार, look तो देखो आपको बता दे कि शारू खान की टीम कॉलकता नाइट राइडर्स की पोफोर्मेंस की बात करें तो KKR की ओर से पहले बैटिंग करके बनाए गए 174 की स्कोर को राजस्तान की टीम कभी भी पार करती नजर नहीं आई और निर्धारे 20 ओवस में गिरते पड़ते हुए 9 विकेट खोकर 137 रन ही बना पाई और राजस्तान रोयल्स में टॉप कुरे ने 36 गेंदू पर 54 रन्स जिसमें 2 चौक के 3 चक के बना कर टीम को 137 तक पहुँचा है लेकिट जाहिर है कि KKR की जीत से ज्यादा शारुखार के नए लुक के चर्चे ज्यादा थे तो भई आपको शारुखा ये नए लुक कैसा लगा शेर कीजिए अपनी राई कमेंट सेक्शन में बॉलीवूड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करे हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल आइकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं